Dear students, today I am going to discuss uh, this chapter in this video, The Making of a Scientist. Uh, Richard Ebright is the writer of this chapter. He has written uh, this chapter, The Making of a Scientist, and uh, he is narrator also. Uh, जो ये चैप्टर है the Making of a Scientist, इसमें इसको रिचर्ड एब्राइट ने जो है नरेट किया है। रिचर्ड एब्राइट जो है इसके राइटर हैं और वो इस चैप्टर के अंदर बताते हैं कि किस तरीके से जो वो साइंटिस्ट बने या साइंटिफिक एटीट्यूड उनका जो डेवलप हुआ उसकी क्या प्रोसेस रही, किस तरीके से उनके अंदर जो है साइंटिफिक एटीट्यूड डेवलप होता है। तो पूरी बातें वो इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करते हैं the Making of a Scientist के अंदर। चलो देखते हैं हम इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हमारे सामने जो है दी हुई है। हम एक एक चीज़ को पढ़ेंगे, समझेंगे। Richard Ebright has received the Searle Scholar Award and the Schering Plough Award for Biochemistry and Molecular Biology. सबसे पहले यहाँ पे शॉर्ट इंट्रोडक्शन दिया गया है रिचर्ड एब्राइट के बारे में कि जो है उन्हें एक अवार्ड मिला था सर्ल स्कॉलर अवार्ड। इसके अलावा उन्होंने उन्हें जो है शेरिंग प्लो अवार्ड भी मिला और ये अवार्ड उन्हें मिला था बायोकेमिस्ट्री और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के लिए। तो यहाँ पे उनके शॉर्ट इंट्रोडक्शन में यहाँ पे उनके अचीवमेंट के बारे में यहाँ पे बात की गई है। आगे देखिए, It was his fascination for butterflies that opened the world of science to him. Fascination का मतलब यहाँ पे है आ, हमारे लिए अट्रैक्शन से, ठीक है ना। It was his fascination, fascination means attraction, we can we can see interest, है ना। और रिचर्ड एवराइट का जो इंटरेस्ट था, उनका जो अट्रैक्शन था टुवर्ड्स द बटरफ्लाइज, किसकी तरफ? बटरफ्लाइज की तरफ। तो उनका जो ये अट्रैक्शन था, उनका जो इंटरेस्ट था, उस चीज़ ने उन्हें उनके सामने जो है open the world of science to him, उनके लिए एक बहुत बड़ी दुनिया उनके सामने जाहिर कर दी या पेश कर दी, साइंस है ना, science world, world of science, ठीक है ना। तो यानी उन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की की, बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस की है, बहुत आगे बढ़े वो साइंस के फील्ड की, साइंस के फील्ड में। और उसके पीछे जो कौन सी चीज़ थी जिसने उनको जो है आगे बढ़ाया इस चीज़ के लिए, तो उनका जो इंटरेस्ट था बटरफ्लाइज के प्रति, उनका इंटरेस्ट है ना, उस चीज़ ने जो है उनको साइंस के फील्ड में और आगे उनको बहुत ज़्यादा अचीवमेंट उनको दिलाई। इससे पहले कि हम चैप्टर शुरू करें उससे पहले कुछ यहाँ पे read and find out title में कुछ क्वेश्चंस हमारे सामने पुट किए गए हैं, जिन चीज़ों की हम जानकारी जो है चैप्टर में आगे पढ़ने के बाद करेंगे। सबसे पहले कहा है how did a book become a turning point in Richard Ebright's life. सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे इस चैप्टर में कि किस तरीके से एक बुक जो है रिचर्ड एब्राइट की लाइफ के अंदर, रिचर्ड एब्राइट जो है उनके जीवन के अंदर, उनकी लाइफ में किस तरीके से एक टर्निंग पॉइंट बन जाती है, तो हम इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। इसके अलावा how did his mother help him, यानी रिचर्ड एब्राइट जो हैं उनको जो अचीवमेंट्स मिली या उन साइंस की फील्ड में उन्होंने जो कुछ अच्छा किया उसमें किसने उनको हेल्प की, है ना, आ, उनकी मदर ने हेल्प की, और मदर ने कैसे हेल्प की वो भी हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे आगे। लेट्स सी, देखते हैं।
At the age of 22, a former scout of the year excited the scientific world with a new theory on how cells work work है ना? रिचर्ड एवराइट की जो एज थी ओनली 22 इयर्स थी, है ना? उनकी जब एज 22 इयर्स थी, a former scout of the year, यहाँ पे उनको स्काउट ऑफ द ईयर भी बोला है। जिस तरीके से हमारे स्टूडेंट्स स्काउट के अंदर, एनसीसी के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं और उनको फिर कई तरह के अवार्ड्स, उनको प्राइजेस वगैरह मिलते हैं, तो इस तरीके से जो है ये रिचर्ड एवराइट स्काउट स्टूडेंट रहे और इनको स्काउट ऑफ द ईयर का अवार्ड भी इनको मिला। तो यहाँ पे बताया कि एक 22 इयर्स के इंसान ने, जिनको स्काउट ऑफ द ईयर भी कहा गया है, किस तरीके से साइंटिफिक वर्ल्ड को उन्होंने एक्साइट कर दिया, उत्तेजित कर दिया। किस चीज़ से कर दिया? क्योंकि उन्होंने एक थ्योरी जो है उन्होंने इंट्रोड्यूस की और उस थ्योरी थ्योरी किस पे बेसिस थी? How sales work, कि जो सेल्स होती हैं वो कैसे काम करती हैं। तो इस तरह की थ्योरी उन्होंने जो है इंट्रोड्यूस की रिचर्ड एवराइट ने, और उन्होंने इस थ्योरी को इंट्रोड्यूस करके साइंटिफिक वर्ल्ड को एक्साइटेड कर दिया, हम कह सकते हैं। आगे हम उनके अचीवमेंट्स को इस तरीके से पढ़ते जाएंगे। Richard H Ebright and his college roommate explain the theory in an article in the Proceedings of the National Academy of Science. Richard H Ebright और उनके जो कॉलेज रूममेट थे उन्होंने इस थ्योरी को एक्सप्लेन किया, और किसमें एक्सप्लेन किया, किस थ्योरी को? How cells work, cells कैसे काम करते हैं, इस थ्योरी को उन्होंने एक, आ, एक आर्टिकल के अंदर उन्होंने जो है आ, इसको एक्सप्लेन किया in the Proceedings of the National Academy of Science, है ना। और उस आर्टिकल का नाम क्या है? Proceedings of the National Academy of, of Science, ठीक है। तो इसके अंदर एक उन्होंने कहा है कि जो मैगजीन का नाम है Proceedings of the National Academy of Science, और इस मैगजीन के अंदर उन्होंने एक आर्टिकल उन्होंने लिखा, आर्टिकल उन्होंने पब्लिश करवाया और उस आर्टिकल में उन्होंने बताया कि सेल्स कैसे काम करती है। और उन्होंने जैसे ही ये चीज़ उन्होंने बताई या जैसे ही उन्होंने ये थ्योरी इंट्रोड्यूस की तो पूरी जो है दुनिया के अंदर एक चहल पहल मच गई, हम कह सकते हैं साइंटिफिक वर्ल्ड के अंदर, साइंस के लोगों के अंदर। It was the first time this important scientific journal had ever published the work of college students, है ना। तो देखिए उनकी अचीवमेंट को बड़ा क्यों माना जा रहा है, रिचर्ड एवराइट जो है उनकी अचीवमेंट को बड़ा क्यों माना जा रहा है, उसके पीछे वजह यह है कि जो जर्नल थी, जो मैगजीन थी, जिसका नाम क्या है, Proceedings of the National Academy of Science, ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ था इस हिस्ट्री के अंदर या फिर इस जर्नल की हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ था कि कॉलेज स्टूडेंट्स के वर्क को इस जर्नल के अंदर, इस मैगजीन के अंदर जगह दी गई हो, ठीक है। आप लोग समझ सकते हैं कि जो फेमस न्यूज़पेपर्स होते हैं, फेमस मैगजीन्स होती है, जर्नल्स होते हैं, उनके अंदर जो नॉर्मल लोग होते हैं, कॉमन पीपल होते हैं, उनको उनके आर्टिकल्स को जगह नहीं मिलती, ठीक है। तो ये बहुत फेमस जो है जर्नल थी और इसके अंदर कॉलेज स्टूडेंट्स के वर्क को जगह नहीं दी जाती थी जनरली। ऐसा पहली बार हुआ था जब कॉलेज स्टूडेंट ने किसी थ्योरी को इंट्रोड्यूस किया हो या कोई एक्सपेरिमेंट किया हो या कोई बात उन्होंने बताई हो और उसको जगह किस में मिली हो, इस जर्नल के अंदर मिली हो।
देखिए उनका इस जर्नल के अंदर अपना आर्टिकल पब्लिश होना कैसा था उनके लिए। In sports that would be like making the big leagues at the age of 15 and hitting a home run your first time at bat, है ना। जिस तरीके से गेम की अगर हम बात करें, अगर खेलों की दुनिया में बात करें, स्पोर्ट्स की दुनिया में हम बात करें, तो एक गेम होता है बेसबॉल, ठीक है। जिस तरीके से क्रिकेट होता है, ऐसे बेसबॉल एक गेम होता है। क्रिकेट में जैसे कोई भी बैट्समैन होता है वो फर्स्ट टाइम बैटिंग कर रहा हो और वो सिक्स लगा दे डायरेक्ट सीधा, है ना। उसी तरीके से यहाँ पे बेसबॉल जो गेम होता है उसमें सिक्स, जैसे सिक्स फोर बनाते हैं क्रिकेट के अंदर, six, six run four run hitting hit करते हैं बैट्समैन। उसी तरीके से बेसबॉल में जो रन बनाते हैं, एक इस तरह का जो शॉट खेलते हैं उसको होम रन बोला जाता है। तो यहाँ बोला, यहाँ बोला गया है कि जो उनकी जो उनकी जो थ्योरी थी, जो उन्होंने इस जर्नल के अंदर जो है आर्टिकल्स के थ्रू इंट्रोड्यूस की थी, लोगों के सामने, साइंटिफिक वर्ल्ड के सामने पेश की थी, वो अचीवमेंट इस तरीके से थी जैसे कोई पंद्रह साल का लड़का बेसबॉल खेलने आया और आते ही उसने सिक्स मार दिया हो पहली बॉल पर, होम रन मार दिया हो, इस तरीके की अचीवमेंट थी उनकी। For Richard Ebright it was the first in a long string of achievements in science and other fields. Richard Ebright के लिए it was the first in a long string of achievements. उनकी जो अचीवमेंट्स की एक लंबी सीरीज है, ठीक है, रिचर्ड एब्राइट की जो लंबी सीरीज है, बहुत सारी अचीवमेंट्स उन्होंने हासिल की, उनके अंदर ये फर्स्ट अचीवमेंट थी उनकी साइंस में, साइंस में और अदर फील्ड्स में, यानी पहली अचीवमेंट थी उनकी। तो बहुत सारी जो उनकी सफलताएँ थी या बहुत सारी जो उनकी उपलब्धियाँ थी, उनमें से पहली थी ये। And it all started with butterflies. और ये उनकी जो अचीवमेंट्स की जो शुरुआत हुई थी वो किससे शुरू हुई थी? बटरफ्लाइज से। यानी बटरफ्लाइज का उनकी साइंटिफिक लाइफ के अंदर एक बहुत बड़ा रोल है, एक बहुत बड़ी भूमिका है। आगे, an only child Ebright grew up north of Reading, Pennsylvania. There was not much I could do there. He said, I certainly couldn't play football or baseball with a team of one, but there was one thing I could do, collect things. तो अपने चाइल्डहुड के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे एब्राइट क्या बताते हैं, देखिए कि जो छोटे बच्चे थे, ठीक है, और कहाँ पे पले बड़े, रीडिंग के अंदर, पेंसिल्वानिया जो है एक बड़ी जगह है, वहाँ पे रीडिंग नाम से एक लोकल एरिया है। तो रीडिंग पेंसिल्वानिया के अंदर ये इनका जो है पालन पोषण हुआ, या वहाँ पर ये इनकी अपब्रिंगिंग हुई, इनका बचपन वहाँ पर गुजरा हम कह सकते हैं। तो वो क्या कहते हैं कि देखिए अपनी खुद की ज़बान में क्या कहते हैं वो, there was not much I could do there, वहाँ पे ज़्यादा कुछ करने के लिए मेरे नहीं था। I certainly couldn't play football और baseball with a team of one, क्योंकि मैं अकेला था और मैं अकेला होते हुए ना तो मैं फुटबॉल खेल सकता था ना बेसबॉल खेल सकता था, क्योंकि अकेला नहीं खेल सकता, आप लोग भी समझ सकते हैं। लेकिन एक चीज़ थी जो मैं कर सकता था, और वो क्या चीज़ थी? कलेक्ट थिंग्स, चीज़ों को इकट्ठा करना। यानी मेरे लिए एक ही चीज़ थी, एक ही अपॉर्चुनिटी थी। मैं टीम बना के तो खेल नहीं सकता था क्योंकि मैं अकेला था, लेकिन एक चीज़ मैं कर सकता था और वो चीज़ थी चीज़ों को इकट्ठा करना। तो वही काम उन्होंने किया भी आगे।
सो ही डिड और ऐसा उन्होंने किया भी। And did he ever. Beginning in kindergarten, Ebright collected butterflies with the same determination that has marked all his activities, है ना। बिगिनिंग इन किंडरगार्टन, यानी जब वो किंडरगार्टन यानी जब वो केजी क्लासेस में पढ़ते थे, उसी ज़माने के अंदर एवराइट ने जो है बटरफ्लाइज को कलेक्ट करना शुरू किया था, इकट्ठा करना, करना शुरू किया था उसी डिटर्मिनेशन के साथ में। और इस तरह का डिटर्मिनेशन उनका जो है और दूसरी चीज़ें हैं जो एक्टिविटीज़ है उनमें भी शो होता है। He also collected rocks, fossils and coins. उन्होंने क्या कलेक्ट किया, किंडरगार्टन में जब वो थे, केजी क्लासेस में जब वो पढ़ते थे, तो उन्होंने रॉक्स को कलेक्ट किया, फॉसिल्स को कलेक्ट किया, कॉइन्स को कलेक्ट किया। He became an eager astronomer too, sometimes star gazing all night, है ना। और वो एक एस्ट्रोनॉमर बन गए, एक ईगर एस्ट्रोनॉमर, है ना, जो जानने की इच्छा रखते हो, उत्सुक हो, किसी चीज़ को जानना चाहते हो, क्यूरियस हो किसी चीज़ को जानने के लिए, तो एक एस्ट्रोनॉमर भी वो बने। Sometimes star gazing all night. Astronomer किसको कहते हैं? एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं जो स्टार्स की स्टडी करते हैं, ठीक है ना, जो स्टार्स की स्टडी करते हैं उनको बोलते हैं एस्ट्रोनॉमर। तो इस तरीके से वो एक एस्ट्रोनॉमर बन गए, ईगर एस्ट्रोनॉमर। और नाइट्स के अंदर, रातों के अंदर जो है वो तारों को देखते थे। और क्यों देखते थे? क्योंकि कुछ ना कुछ वो जानना चाह रहे थे, है ना, सारी एक्टिविटीज़ को वो ऑब्जर्व करते रहते थे, स्टार्स की एक्टिविटीज़ को ऑब्जर्व करते रहते थे और कुछ ना कुछ वो जानने की इच्छा रखते थे, इसलिए वो रातें अपनी जो है तारों को देखने में बिताया करते थे। इसलिए हम कह सकते हैं कि वो एक ईगर एस्ट्रोनॉमर भी बन गए। आगे चलते हैं इस चैप्टर के अंदर। From the first he had a driving curiosity along with a bright mind, है ना। फ्रॉम द फर्स्ट यानी फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, शुरुआत से ही ही हैड ड्राइविंग क्यूरियोसिटी, है ना, उनके अंदर क्यूरियोसिटी थी स्टार्टिंग से ही, बिगिनिंग से ही। क्यूरियोसिटी मतलब जानने की जो हमारी इच्छा होती है, ठीक है, will power to know something, कोई भी चीज़ जानने की जो हमारे अंदर विल पावर होती है वो शुरू से उनके अंदर मौजूद थी। Along with a bright mind, और साथ में उनका जो माइंड था वो भी ब्राइट था, यानी उनका दिमाग भी जो है अच्छा था, माइंड भी उनका अच्छा था। तो दोनों ही चीज़ें थी, क्यूरियोसिटी भी थी और माइंड भी अच्छा था, तो अचीवमेंट जो है उनको हासिल होना, उनको मिलना आ, सुनिश्चित था, श्योर था। He also had a mother who encourage his interest in learning. तो देखिए और भी चीज़ उनके फेवर में कौन सी चीज़ें थी, क्यूरियोसिटी उनके अंदर थी, उनका ब्राइट माइंड था। इसके अलावा उनकी जो माँ थी उन्हों उनको बहुत ज़्यादा इनकरेज करती थी। एवराइट को बहुत ज़्यादा इनकरेज करने में आ, किसका रोल रहा? माँ का, जिन्होंने उनको लर्निंग में बहुत इंटरेस्ट उनके अंदर डेवलप किया। She took him on trips, bought him telescopes, microscopes, cameras, mounting, uh, mounting materials and other equipment and helped him in many other ways.
तो माँ का रोल हम कैसे मान सकते हैं कि माँ ने उनकी लर्निंग को कैसे इनकरेज किया? तो उसके लिए यहाँ पे हमारे सामने इस जो बातें लिखी वो देखिए। उनकी माँ क्यों जानती थी कि एक क्यूरियस बच्चा है और सीखना चाहता है, ब्राइट माइंड है, ठीक है ना, इसका इंटरेस्ट इस तरह की चीज़ों में है, नई नई चीज़ें जानना चाहता है। इसीलिए उसकी माँ उसको ट्रिप्स पे ले जाती थी, घुमाने ले जाती थी और जहाँ भी वो कहीं घूमने जाता था तो वहाँ पे उसकी जो इंटरेस्ट किन चीज़ों में होता था, देखिए क्या क्या चीज़ें खरीदती थी उनके लिए उनकी माँ, टेलीस्कोप्स, है ना, टेलीस्कोप्स खरीदती थी उसके लिए, microscopes, cameras, mounting materials. Mounting materials का मतलब यहाँ पे स्टैंड वगैरह होता है कैमरा लगाने के लिए, मूवी कैमरा जो लगा के हम किसी चीज़ को स्टैंड करते हैं, तो mounting materials and other equipment और दूसरे तरह के इक्विपमेंट। और ये सारी चीज़ें जो हैं, इन सारी चीज़ों ने एब्राइट की हेल्प की उनकी लर्निंग को बढ़ाने में, है ना, उनका जो सीखने का लेवल जो था उसको बढ़ाने में, उनकी नॉलेज को बढ़ाने में इन सारी चीज़ों ने हेल्प की और उनकी माँ भी इस तरीके से उनके लिए जो है हेल्पफुल रही। I was his only companion until he started school, his mother said. उसकी माँ कहती है कि, माँ बोल रही है यहाँ पे कि मैं, I was his only companion, है ना, कंपेनियन मतलब साथी, फ्रेंड। वो कहती है मैं ही उसकी जो है दोस्त थी या मैं ही उसकी साथी थी। कब तक? जब तक उसने स्कूल जाना शुरू नहीं कर दिया, अनटिल ही स्टार्टेड स्कूल। यानी स्कूल में उसने जब जाने की शुरुआत की उससे पहले तक मैं ही उसका दोस्त थी, मैं ही उसका फ्रेंड थी, मैं उसकी कंपेनियन थी। After that I would bring home friends for him, but at night we just did things together. उसके बाद क्या होता है, I would bring home friends for him, यानी उसके जो दोस्त वगैरह थे, फ्रेंड्स थे, वो भी घर पे आने लग गए, ऋषि के घर पे, रिचर्ड एब्राइट के घर पे। Richie was my whole life after his father died when Richie was in third grade. क्या बताती हैं रिची की माँ, एब्राइट की माँ यहाँ पे क्या बताती है कि रिची मेरे जीवन का जो है मेरे लिए सब कुछ था, है ना, he he was everything for me in my life after the death of my husband. वो कहते हैं कि, कहती है यहाँ पे कि मेरे हस्बैंड की डेथ के बाद में मेरे लिए रिची ही सब कुछ था, है ना, क्योंकि उनके फादर की डेथ हो गई थी, ऋषि के फादर की डेथ हो गई थी जब वो थर्ड ग्रेड में पढ़ते थे, यानी तीसरी थर्ड क्लास में जब वो पढ़ रहे थे तब उनके फादर की डेथ हो गई थी। और ऋषि की माँ का कोई भी सहारा अब नहीं बचा था, सिर्फ ऋषि के, यानी एब्राइट के, इन साइंटिस्ट के। She and her son spent almost every evening at the dining room table. If he didn't have things to do, I found work for him, not physical work, but learning things. His mother said he liked it, he wanted to learn. आगे और बताती है किस तरह से उनका जीवन गुजरा, किस तरीके से उन्होंने लाइफ स्पेंड की। वो कहती है हर शाम, एवरी इवनिंग हम डाइनिंग टेबल पे जो है हमारा टाइम गुजरा करता था, ठीक है। अगर उसके पास कुछ करने के लिए कोई चीज़ नहीं होती थी, कोई काम नहीं होता था उसके पास करने के लिए, रिची के पास, उसकी माँ बता रही है यहाँ पे अब, है ना, तो मैं उसके लिए वर्क ढूंढ के लाती थी, मैं उसको काम देती थी, मैं उसको कुछ चीज़ें बताती थी करने के लिए। फिजिकल वर्क नहीं, फिजिकल वर्क नहीं बताती थी उसकी माँ, जैसे कि बर्तन धो लो या खाना बना लो या फिर कपड़े धो लो, इस तरह का वर्क नहीं, फिजिकल वर्क नहीं, बल्कि लर्निंग थिंग्स, है ना, सीखने वाली चीज़ें जो है उनके लिए प्रोवाइड करती थी, या सीखने वाला काम जो है रिची को बताया करती थी उसकी माँ, और उसको ये सब पसंद था और वो सीखना चाहता था आखिर, है ना। तो उसकी इंटरेस्ट के काम जो है उसकी माँ उसको बताती थी। And learn he did. He earned top grades in school. On everyday things he was just like every other child, his mother said. और उसकी माँ जो हेल्प करती थी एवराइट की, उसका उसको बेनिफिट मिला, उसका एडवांटेज मिला। एडवांटेज कैसे मिला? उसने काफ़ी कुछ सीखा, बहुत कुछ सीखा रिची ने, है ना। और जब वो पढ़ता था तो क्लासेस में टॉप रैंक आया करती थी रिची की। एवराइट को जो है फर्स्ट प्लेस जो है मिला करता था या टॉप ग्रेड मिला करती थी क्लास के अंदर। रोज़ रोज़मर्रा की जो चीज़ें होती हैं, डेली लाइफ की जो चीज़ें होती हैं, वो उनमें वो दूसरे बच्चों की तरह था, लेकिन लर्निंग के अंदर, लर्निंग की अगर हम बात करें, एकेडमिक परफॉर्मेंस की हम बात करें, तो रिची एवराइट जो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चा था, सबसे थोड़ा अलग था, क्योंकि और बच्चों के मार्क्स उसके बराबर नहीं आते थे, उसके मार्क्स और बच्चों से ज़्यादा आते थे, वो इंटेलिजेंट था हम कह सकते हैं। But by the time he was in the second grade, Ebright had collected all 25 species of butterflies found around his hometown. देखिए, when Richard Ebright was 25 years, ठीक है, जब उसकी एज कितनी थी, सॉरी 25 नहीं, by the time he was in the second grade, जब वो सेकेंड ग्रेड में थे, यानी वो जब दूसरी क्लास में पढ़ते थे, सेकेंड क्लास में पढ़ते थे, तो एवराइट ने 25 स्पेसीज ऑफ बटरफ्लाइज उसने उनके घर के आसपास, उनके होम टाउन में हम कह सकते हैं, उनके होम टाउन में जहाँ पे वो रहते थे उस एरिया के अंदर, उस एरिया के अंदर से अबाउट 25 स्पेसीज ऑफ बटरफ्लाइज उन्होंने कलेक्ट कर ली थी। यानी जो तितलियाँ होती हैं, तितलियों की 25 प्रजातियाँ उन्होंने कलेक्ट कर ली थी। किसने? रिचर्ड एवराइट ने, ठीक है ना। और ये उन्होंने ये काम कब कर लिया था? जब वो दूसरी क्लास में ही पढ़ रहे थे। सी फॉलोइंग बॉक्स, यहाँ पे हमें इंस्ट्रक्शन दिया है और यहाँ पे बहुत सारी जो स्पेसीज हैं बटरफ्लाइज की, ठीक है ना, जो उन्होंने कलेक्ट की थी अपने एरिया, एरिया से, उन सब के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं। आप लोग देख सकते हैं, तीन कैटेगरी में यहाँ पे उनको डिवाइड किया है, अलग-अलग टाइटल्स में यहाँ पे दिखा, दिखाया हुआ है उनको। तो इस तरह की उन्होंने बटरफ्लाई जो है उन्होंने कलेक्ट कर ली थी 25 काइंड्स की। कब? जब वो सेकंड क्लास में, सेकंड क्लास में पढ़ते थे। That probably would have been the end of my butterfly collecting, he said, but then my mother got me a children's book called The Travels of Monarch X. That book, which told how monarch butterflies migrate to Central America, opened the world of science to the eager young collector.
रिचर्ड एवराइट क्या कहते हैं आगे देखिए कि शायद that probably would have been the end of my butterfly collecting, यानी मैं जो बटरफ्लाई कलेक्टिंग करने का जो काम करता था वो शायद यहीं पे ख़त्म होने वाला था या ख़त्म हो जाता अगर क्या नहीं होता। देखिए, लेकिन my mother got me children's book called the travels of monarch X, लेकिन मेरी माँ ने मुझे एक बुक ला के दी जिसका नाम है the travels of monarch ten. ये मोनार्क टेन एक तितली का नाम है, एक बटरफ्लाई की एक स्पेसीज का नाम है ये। That book which told how monarch butterflies migrate to Central America, और उस बुक में बताया गया था कि जो मोनार्क बटरफ्लाइज होती हैं वो सेंट्रल अमेरिका कैसे जो है माइग्रेट कर जाती हैं, और इस बात ने उनके सामने जो है दरवाजे खोले किसके, वर्ल्ड ऑफ साइंस के, यानी साइंस के अंदर जो है उनको बहुत अचीवमेंट मिली इस चीज़ को जानने के बाद। यंग कलेक्टर उनको बोला है, यंग कलेक्टर क्यों बोला है उनको, क्योंकि उनके अभी ईगर यंग कलेक्टर है ना, जो जानना चाहते हैं, उत्सुक हैं, एक्साइटेड हैं किसी काम को करने के, और क्योंकि वो अभी कलेक्टिंग का काम कर रहे हैं, कलेक्ट करने का, इसलिए उनको ईगर यंग कलेक्टर यहाँ पे कहा गया है रिचर्ड एवराइट को। तो फाइनली बात क्या हुई, वो कह रहे हैं कि शायद मेरे जो बटरफ्लाइंग कलेक्टिंग की जो मेरी एक्टिविटी है ये बंद हो जाती है अगर मेरी माँ मुझे वो बुक नहीं लेके आती, जिस बुक का नाम क्या है the travels of monarch X, और उस बुक में ये बताया गया था कि कैसे जो है मोनार्क बटरफ्लाई सेंट्रल अमेरिका के लिए क्या कर जाती है, माइग्रेट कर जाती हैं, और इस चीज़ ने उन्हें उनके सामने क्यूरियोसिटी पैदा कर दी साइंस को जानने की और ज़्यादा, ये उनको अपॉर्चुनिटी दी साइंस के अंदर आगे बढ़ने की। नेक्स्ट चैप्टर में आगे चलते हैं। At the end of the book readers were invited to help study butterfly migrations. जो बुक थी, बुक का नाम क्या है, आ, जो अभी हमने पढ़ा ट्रेवल्स ऑफ मोनार्क एक्स, तो ये जो बुक थी उस बुक ने, है ना, उस बुक में इनवाइट किया गया था किसको, रीडर्स को ये कहा गया था, रीडर्स को इस बात के लिए इनवाइट किया गया था कि जो बटरफ्लाई माइग्रेशंस हैं उसकी स्टडी करने में, जो स्टडी जो कर रहे हैं वो उसकी स्टडी करें और हमें उसके बारे में बताएँ, है ना। उनको इनवाइट किया गया था टू हेल्प, मदद करने के लिए, इस बटरफ्लाई माइग्रेशंस की स्टडी में जो है हेल्प करने के लिए जो उनको इनवाइट किया गया था स्टूडेंट्स को, रीडर्स को, जो बुक को पढ़ने वाले थे। कोई भी बुक वगैरह होती है हम पढ़ते हैं, उसके पीछे कोई एक मैसेज हमें दिया हुआ होता है बिगिनिंग के अंदर या एंडिंग के अंदर, तो उस बुक में लास्ट में जो एक मैसेज दिया था और ये कहा गया था उस मैसेज के अंदर कि आप हमारी हेल्प करें बटरफ्लाइज माइग्रेशंस के अंदर, माइग्रेशंस की स्टडी के अंदर। They were asked to take butterflies for research by doctor Frederick Urquhart of the University of Toronto, Canada. उनसे ये कहा गया था रीडर्स से कि वो जो बटरफ्लाइज हैं उनको टैग करें वो, है ना। टैग क्यों करें, टैग किसको बोलते हैं, या कोई भी चीज़ होती है उस पर हम स्टिकर वगैरह लगा दे, स्टिकर वगैरह लगा देते हैं, टैग लगाना, है ना। तो स्टिकर वगैरह लगा देते हैं हम किसी भी चीज़ के ऊपर, तो उसको बोलते हैं टैग।
उन रीडर से क्या कहा गया था कि जो बटरफ्लाईज हैं उनको वो टैग करें वो, ठीक है? क्यों? क्योंकि एक रिसर्च की जानी है और रिसर्च किसके द्वारा की जानी है? Doctor Frederick A Urquhart of the University of Toronto Canada. Canada Toronto University of Toronto जो है, जो कनाडा के अंदर है, वहाँ के स्कॉलर थे डॉक्टर फ्रेडरिक ए अर्कहार्ट, ठीक है ना? तो उन्होंने ये बात बताई कि जो है उन बटरफ्लाइज को टैग किया जाए ताकि उन पर एक रिसर्च की जा सके। Ebright's mother wrote to Dr. Urquhart and soon Ebright was attacking, attaching light adhesive tags to the wings of monarchs. Ebright की जो माँ थी उन्होंने डॉक्टर अर्कहार्ट को लिखा and soon Ebright was attaching light adhesive tags to the wings of monarchs. है ना, उन्होंने डॉक्टर अर्कहार्ट को लिखा कि जो एब्राइट ने ये काम शुरू कर दिया है, ठीक है ना, बटरफ्लाइज को टैग करना, ठीक है ना, और उन्होंने बटरफ्लाइज की विंग्स पे एडहेसिव टैग्स लगाना शुरू उन्होंने कर दिया है। किसने शुरू कर दिया है? रिचर्ड एवराइट ने। ये बात किसने बताई? रिचर्ड एवराइट की माँ ने। किसको? डॉक्टर अर्कहार्ट को। Anyone who found a tagged butterflies was asked to send the tag to Doctor Urquhart. इसके अलावा इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जिस किसी को भी टैग्ड बटरफ्लाई मिलती है, है ना, उस टैग्ड बटरफ्लाई को वो कहाँ पर पहुँचा दें? डॉक्टर अर्कहार्ट के पास, ठीक है। The butterfly collecting season around Reading last six weeks in late summer. ये बटरफ्लाई कलेक्टिंग जो सीजन था, बटरफ्लाई कलेक्ट करने का जो मौसम था, ये जो सीजन था, जो टाइम था, अराउंड रीडिंग, है ना, रीडिंग जगह का नाम है जहाँ पे रिचर्ड एवराइट का बचपन गुजरा है। ये कितने दिनों तक चला? सिक्स वीक्स तक, समर के अंदर, लेट समर में सिक्स वीक्स तक ये प्रोग्राम चलता रहा, ये सीजन चलता रहा बटरफ्लाई कलेक्टिंग का, है ना। If you are going to chase them one by one you wouldn't catch every very many, है ना। अगर आप उनके पीछे एक एक के पीछे भागोगे, ठीक है, बटरफ्लाई के पीछे, तो यहाँ पे कहा गया है कि ऐसे तो आप ज़्यादा बटरफ्लाइज कलेक्ट नहीं कर पाओगे। तो फिर क्या तरीका है ज़्यादा बटरफ्लाई कलेक्ट करने का, और क्या तरीका हो सकता है? So the next step for Ebright was to raise a flock of butterflies. इसलिए बेटर है एक एक बटरफ्लाई के पीछे कहाँ तक भागेंगे, ऐसे तो ज़्यादा बटरफ्लाइज कलेक्ट नहीं हो पाएंगी। रिचर्ड एब्राइट ने ऐसा सोचा, तो उन्होंने उनकी अगली स्टेप जो थी उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि क्यों ना बटरफ्लाइज को रेज किया जाए, मतलब उनको पाला जाए, उनको ग्रो किया जाए, ठीक है ना, किसी एक प्लेस के ऊपर। उसके लिए तरीका क्या होगा, देखिए, he would catch a female monarch, tag her eggs and raise them in his basement through their life cycle from egg to caterpillar to pupa to adult butterfly. तो उन्होंने क्या किया इस काम के लिए, उन्होंने अब बटरफ्लाइज को रेज करने के लिए, पालने के लिए या उनकी संख्या को बढ़ाने बढ़ाने के लिए फ्लॉक यहाँ पे कलेक्ट कलेक्टिव नाउन है, हम कह सकते हैं, और बटरफ्लाइज का जो ग्रुप है उसको यहाँ पे बोला है फ्लॉक। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक फीमेल फीमेल मोनार्क जो बटरफ्लाई है उन्होंने कैच की, पकड़ी, उसकी जब उसने एग्स दिए, उसके एग्स को लिया और अपने बेसमेंट के अंदर रख दिया, और जो लाइफ साइकिल होती है बटरफ्लाई की, उस लाइफ साइकिल से उसको गुजरने दिया। लाइफ साइकिल का मतलब सबसे पहले एग, एगो को रख एग को रख दिया गया, एग से फिर कैटरपिलर बने, कैटरपिलर से प्यूपा बना, और प्यूपर से प्यूपा से क्या बना, बटरफ्लाई बनी। तो ये बटरफ्लाई की लाइफ साइकिल है। एग है ना, एग के बाद में कैटरपिलर, कैटरपिलर के बाद में प्यूपा, और प्यूपा के बाद में बटरफ्लाई। तो इस तरीके से उन्होंने पूरी लाइफ साइकिल से उनको गुजरने दिया, यानी उनको कंप्लीट बटरफ्लाई की फॉर्म में डेवलप होने दिया। Then he would take the butterflies, फिर वो क्या किया उन्होंने, उन बटरफ्लाइज को टेक किया, उनके बटरफ्लाइज के जो विंग्स थे उनको टेक किया, एंड let them go, उनको छोड़ दिया, जाने दिया। For several years his basement was home to thousand of monarch in different stages of development. कई वर्षों तक उनका जो बेसमेंट था, उनका घर का जो निचला हिस्सा था, जो बेसमेंट था, वो थाउजेंड्स ऑफ मोनार्क्स, यानी मोनार्क, हजारों मोनार्क्स जो तितलियां होती हैं उनका घर बना रहा। क्यों? क्यों उन कर रहे थे वहाँ पे इस काम को, उनको पालने का काम कर रहे थे एक तरह से हम कह सकते हैं, उनको रेज करने का काम कर रहे थे। और कई स्टेजेस में उनको देखा जा सकता है, यानी कुछ आपको वहाँ पे प्यूपा नजर आएंगे, कुछ वहाँ पे आपको कैटरपिलर्स नजर आएंगे, कहीं पे एग्स रखे हुए हैं, कहीं पे कंप्लीट जो है बटरफ्लाई डेवलप हो चुकी है। तो कई तरीके की, कई जो है मोनार्क बटरफ्लाइज को आप वहाँ देख सकते हैं, उनको अलग-अलग फॉर्म के अंदर, अलग-अलग स्टेजेस के अंदर आपको आप देख सकते थे। किसकी, किसके बेसमेंट के अंदर, रिचर्ड एब्राइट के बेसमेंट के अंदर। यहाँ पे एक टेबल हमारे सामने दी हुई, ग्राफ हमारे यहाँ पे सामने दिया हुआ है, number and kinds of butterflies collected in.